इस साल अनंत चतुर्दशी आज सितंबर 28 सितंबर यानी आज मनाई जा रही है। अनंत चतुर्दशी के पर्व भाद्रपद शुक्ल चतुर्दशी को मनाया जाता है। इस दिन भगवान विष्णु के अनंत रूप की पूजा की जाती है। इसमें व्रत का संकल्प लेकर अनन्तसूत्र बांधा जाता है। माना जाता है कि इसको धारण करने से संकटों का नाश होता है। इस दिन भगवान विष्णु के भक्त पूरे दिन का उपवास रखते हैं और पूजा के दौरान पवित्र धागा बांधते हैं। भगवान गणेश का विसर्जन भी इसी दिन किया जाता है, इसलिए इस पर्व का महत्व और भी ज्यादा बढ़ जाता है। भारत के कई राज्यों में ये पर्व धूमधाम से मनाया जाता है। तो आज गणपति जी का विसर्जन किया जाएगा। इसी के साथ ही अनंत चतुर्दशी का भी हम कह सकते हैं कि आज पर्व आ, पूरे देश भर में मनाया जा रहा है। अपने आप में इस पर्व का महत्व है। और बात करें मुंबई की, क्योंकि मुंबई में भव्य उत्सव होता है, क्योंकि गणेश जी का विसर्जन मुंबई महाराष्ट्र में काफी ज्यादा लोकप्रिय है। तो ऐसे में मुंबई में भी सुरक्षा के लिहाज से कड़े इंतजाम किए गए हैं। हर साल लाखों की तादाद में लोग यहाँ पर जाते हैं, श्रद्धालु जाते हैं और ऐसे में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आज देश भर में गणेश विसर्जन किया जाएगा। गणपति जी जो 10 दिन के लिए जिनकी स्थापना की गई थी, आज उनकी मूर्ति का विसर्जन होगा। मध्य प्रदेश में भी जगह-जगह पर सुरक्षा के लिहाज से कड़े इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि नदियों में विसर्जन किया जाता है, तालाबों में विसर्जन किया जाता है, ऐसे में कई सारे हादसे भी हो जाते हैं, तो उस लिहाज से भी तैयारियां पूरी कर ली गई है। तो खबर आपको बता रहे हैं, आज देश भर में गणेश विसर्जन की तैयारियां हो गई है। कुछ ही देर बाद भगवान गणेश का विसर्जन भक्तगण करेंगे और भगवान को अंतिम विदाई देंगे। इसी के साथ ही सुख समृद्धि की कामना भी आज की जाएगी। प्रदेश की, देश की विघ्नहर्ता के नाम से जाना जाता है भगवान गणेश को। देश भर में आज विघ्न को हरने की, जो भी संकट हमारे देश में आए उसे हरने की कामना प्रभु श्री गणेश जी से भक्तगण करेंगे। आज उनका विसर्जन करेंगे। भंडारे होते हैं, कई जगह छप्पन भोग लगाए जाते हैं।